अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कुछ पाकिस्तानी ड्रामे ऐसे हैं जिनके बारे में मेरा मानना है कि इन्हें लॉलीवुड में नहीं बल्कि हॉलीवुड में होना चाहिए था। लेकिन क्यों? क्या ये ड्रामे इतने हाई फाई लेवल पर बनाए गए हैं? क्या इन ड्रामों में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है, या फिर इन ड्रामाज में हॉलीवुड के ड्रामों की तरह बोल्ड रोमांटिक सीन्स हैं? ये तो खैर आपको हमारा काउंटडाउन देखकर ही मालूम होगा, लेकिन video शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Number 10, Mr and Mrs Shamim. Mr and Mrs Shamim एक बोल्ड कहानी है। शमीम एक तीसरे जिन्स का किरदार है, लेकिन इस ड्रामे में उसके अंदर की औरत गालिब नहीं है बल्कि उसके अंदर का मर्द गालिब है। शायद कहानी इसी वजह से मकबूल और कबूल हुई। आज तक ये जिन्स बहुत सी गलतफहमियों का शिकार है, जिसमें इनके एहसासात को उनकी नज़र से नहीं देखा जाता बल्कि गलतफहमियों की निगाहों से देखा गया है। शमीम और मिसेस शमीम दोस्त हैं, लेकिन शमीम को उससे मोहब्बत हो जाती है। एक बार वह इजहार मोहब्बत भी कर देता है, जबकि उसको खुद भी एहसास है एक औरत इस जैसे मर्द को कैसे पसंद कर सकती है, और वो तो बिलाल जैसे रवायती मर्द को पसंद करती है। अगरचे शमीम उसकी निस्बत कई दर्जे एहसास करने वाला और मोहब्बत करने वाला है। जब कोई मोहब्बत का राज पा लेता है तो वो मिसेस शमीम बन जाता है। जो खुद मोहब्बत की कमी का शिकार रहे होते हैं। इससे कबल मिसेस शमीम कच्ची उम्र की ख्वाबों वाली लड़की है। माँ की वफात के बाद उसके बाप ने दूसरी शादी ही नहीं की, बल्कि उसको लाहौर के एक हॉस्टल में दाखिल करवा दिया, जहां ना सिर्फ उसकी सहेली के भाई शमीम से दोस्ती हुई, बल्कि बिलाल में इसे वही डाइजेस्ट की कहानियों वाला कोई सुपर शहजादा सुपर हीरो दिखाई दिया, जिसको वो मोहब्बत समझी वो कोई पिदर सिरी समाज की हवस निकली। बिलाल मर्द की सब तारीफों पे पूरा उतरता है, लेकिन वक्त ने साबित कर दिया कि वो मर्द की तारीफ पे ही पूरा उतरता है। मर्द होता क्या है वो इस पे पूरा नहीं उतरता। नंबर 9, मेरे पास तुम हो। ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो की कहानी भी इंटरनेशनल मीडिया की कहानी है। ड्रामा मेरे पास तुम हो को पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री का इस दहाई का सबसे बड़ा हिट करार दिया जाए तो गलत ना होगा। इस ड्रामे को हर उम्र और हर सिन्फ के लोग यकसां ज़ौक़ शौक़ से ना सिर्फ देख रहे हैं बल्कि पसंद भी कर रहे हैं। मगर इतनी ज़्यादा मकबूलियत के सबब कुछ ऐसे तनाज़ात भी हैं जिन्होंने इस ड्रामे की मकबूलियत में अहम किरदार अदा किया है। जैसे कि लोग कहते हैं बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा, औरत को 2 टके का कर दिया गया इस ड्रामे में, जिसकी कहानी एक ऐसी औरत के गिर्द घूमती है जो रुपए पैसे के लालच में अपने शौहर और एक बच्चे को छोड़कर एक दूसरे मर्द के साथ रहने लगती है। 2 टके का क्या कहा गया, इस डायलॉग ने पूरी कौम को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। एक हल्का इस राय से मुत्तफिक नजर आया कि लालची औरत की हैसियत 2 टके से ज़्यादा की नहीं होती, जबकि कुछ हकूक़ निस्वां के अलमबरदार ये भी कहते नजर आए कि औरत की इस तरह तजलील करना ठीक नहीं और ये ड्रामा मर्दों की फितरी सोच को जाहिर कर रहा है। नंबर 8, बेशरम। ड्रामा सीरियल बेशरम भी इंटरनेशनल ड्रामास का मुकाबला कर सकता है। औरत मजबूत, बहादुर और बोल्ड तो हो सकती है, मगर बेशरम नहीं हो सकती, क्योंकि खुदा ने हया औरत की फितरत में रखी है और इंसान अपने फितरत के ख़िलाफ़ अमल तो कर सकता है मगर उससे बदल हरगिज़ नहीं सकता।
ड्रामा सीरियल बेशरम एक ऐसी ही मजबूत और बाहया औरत के किरदार की अक्कासी करता है। ड्रामे में संगीन मोड़ तब आता है जब मशल और हैदर की बाज़ाब्ता मुलाकात एक टॉक शो के लाइव प्रोग्राम में होती है। दोनों के बीच तलख कलाम में शिद्दत इख्तियार कर जाती है और मशल हैदर को माफ़ी मांगने पर मजबूर करती है। हैदर मशल से माफ़ी मांगने की शर्त उनका खुद से निकाह रखता है और मशल मान जाती है। दोनों का हादसाती निकाह टीवी पर लाइव शो में होता है। बेशरम सरवत नज़ीर के कलम की तहरीर है और इसकी हिदायत फ़ारूक रिंद ने दी है। ड्रामे की कास्ट में रेहान शेख, अतीका ओढो, सबा कमर, जाहिद अहमद और दीगर शामिल हैं। शायकीन के मुताबिक ड्रामा बेशरम सिल्वर स्क्रीन का एक कामयाब ड्रामा रहा है। नंबर सेवन, सदके तुम्हारे। सदके तुम्हारे एक बोल्ड स्टोरी सीरियल था। अमूमन ऐसे सीरियल्स पाकिस्तान में नशर नहीं होते। इस ड्रामे के बारे में खलीलुर रहमान कमर का ज़ाती तौर पर यह कहना है कि प्यारे अफजल के बाद उन्होंने ये सोचा कि उन्हें अपनी लव स्टोरी भी लोगों को बयान करनी चाहिए और ड्रामा सदके तुम्हारे दर हकीकत उनकी अपनी आप बीती है, जिसमें उन्होंने किसी किस्म की तब्दीली नहीं की और बिल्कुल असली कहानी को ड्रामे के रूप में पेश कर दिया है। इस ड्रामे के मरकज़ी किरदार में माहिरा खान और अदनान मलिक थे। ड्रामे में हीरो हीरोइन की एक दूसरे के साथ गैर ज़रूरी कुर्बत दिखाई गई। नंबर सिक्स, जलन। ड्रामा सीरियल जलन जो कि मिनाल खान का ब्लॉकबस्टर सीरियल है, इसकी स्टोरी इतनी पावरफुल है कि इंटरनेशनल सीरियल्स का मुकाबला कर सके। बहनोई और साली के दरमियान इश्क की कहानी के गिर्द घूमने वाले ड्रामे जलन में निशा नामी लड़की का किरदार अदा करने वाली अदाकारा मिनाल खान के मुताबिक उनके ड्रामे की कहानी दरअसल बहनोई और साली के इश्क की नहीं, बल्कि एक लड़की की कहानी है जिसकी मुख्तलिफ ज़रूरियात होती हैं। जलन में बहनोई और साली के इश्क को दिखाए जाने पर Pakistan media regulatory authority PEMRA ने भी इस पर पाबंदी आयद कर दी, ताहम बाद अज़ां इससे पाबंदी हटा ली गई। ड्रामे में अरीबा हबीब और मिनाल खान ने बहनों का किरदार अदा किया, जबकि इसमें अमाद इरफानी ने अरीबा हबीब के शौहर और मिनाल खान के बहनोई का किरदार अदा किया। ड्रामे में दिखाया गया है कि अरीबा हबीब और इमाद इरफानी की शादी हो जाती है, ताहम कुछ ही अरसे बाद इमाद इरफानी की साले मिनाल खान उनमें दिलचस्पी लेने लगती है और इसी मामले पर ही ड्रामे को तनकीद का निशाना बनाया गया। नंबर फाइव, धूप की दीवार। धूप की दीवार इंटरनेशनल ड्रामास को कम्पीट करता है। धूप की दीवार एक हिंदुस्तानी प्रोडक्शन हाउस की पेशकश और जी फाइव पर नशर होने वाली ये वेब सीरीज सरहद की मुखालिफ सिमतों में एक ही सानहे में फंसे दो अफराद की अलमनाक कहानी पर मबनी है, जिसने फौरी तौर पर नाजरीन को मुतासर किया। सजल ने एक पाकिस्तानी लड़की का किरदार अदा किया है जिसका ताल्लुक एक फ़ौजी ख़ानदान से था और जिसके वालिद भारतीय फोर्सेस के साथ झड़प में शहीद हो गए थे। अहद रज़ा मीर ने एक हिंदुस्तानी लड़के का किरदार अदा किया जिसके वालिद की इसी मुकाबले में मौत हो गई थी। हसीब हसन की हिदायतकारी में इस सीरीज़ ने बड़ी नरमी और जज्बात के साथ इस मौजू को एक गैर मामूली अंदाज में पेश किया। उमैर अहमद की लिखी कहानी को इस वेब सीरीज़ की कामयाबी की वजह कहा जा सकता है।
नंबर फोर, बेदर्दी। ड्रामा सीरियल बेदर्दी को 2018 में ARY digital की तरफ से पेश किया गया। इस ड्रामे को शगुफ्ता भट्टी ने तहरीर किया है। इस ड्रामे के मरकजी किरदार अफान वहीद, ऐमन खान, बुशरा अंसारी, सना फ़खर और काशिफ महमूद ने अदा किए। ये ड्रामा एक सबक आमोज ड्रामा है जो कि लोगों को ये बावर करवाता है कि किस तरह से एक छोटी सी गलती ज़िंदगी तबाह करने के लिए काफ़ी साबित हो सकती है। ये एक ऐसा सबक है जो सबको याद होना चाहिए। इस ड्रामे में एच आई वी एड्स के मसले को दिखाया गया है। ऐमन खान को इस बीमारी में मुब्तला दिखाया गया है। ये बीमारी उनको उनके शौहर से मुंतकिल होती है, लेकिन सिर्फ उन्हीं के किरदार पर उंगलियां उठाई जाती हैं। दूसरी तरफ उनके शौहर को कोई भी इल्ज़ाम नहीं दिया जाता। नंबर थ्री, ऐसी है तन्हाई। ऐसी है तन्हाई ड्रामे को ARY digital पर 2017 में नशर किया गया था। इस ड्रामे की कहानी मोहसिन अली ने लिखी है और इसे फ़हद मुस्तफ़ा ने प्रोड्यूस किया है। इसमें समी खान और सोनिया खान ने मरकजी किरदार अदा किए हैं। इस ड्रामे में समी खान ने हमज़ा का रोल निभाया है और सोनिया खान ने पाकीज़ा का रोल निभाया है। इस ड्रामे में हमज़ा और पाकीज़ा क्लास फेलोज़ होते हैं। दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं और जल्द ही उनकी मंगनी हो जाती है। हमज़ा पाकीज़ा से मुतालबा करता है कि वह इसके साथ अपने प्यार को साबित करे। पाकीज़ा अपना प्यार साबित करने के लिए अपनी बरहना तस्वीर लेती है और हमज़ा को दिखाने की कोशिश करती है, जिससे वो इनकार कर देता है। इसके फ़ौरन बाद ही वो मोबाइल गुंडों के हाथ लग जाता है और मोबाइल फ़ोन छीनने के दौरान वो पाकीज़ा को गोली भी मार देते हैं। इसके बाद ये तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो जाती हैं और इसका अंजाम पाकीज़ा को भुगतना पड़ता है। नंबर टू, दरार। ड्रामा दरार एक बोल्ड डायलॉग्स और स्टोरी पर मुबनी है। अदाकार सैयद जिब्रान ज़्यादातर ड्रामों में एक इंतहाई गुस्सीले, सख्त और ज़ालिम मर्द के रूप में ही दिखाई देते हैं और एक के बाद एक ड्रामे में मनफी किरदार अदा करने के बाद उन पर नेगेटिव रोल की छाप लग गई है। इन दोनों वो ड्रामा सीरियल दरार में एक ऐसा ही किरदार अदा कर रहे हैं जिसमें उनकी बीवी होने के बावजूद मुतअद्दिद गर्लफ्रेंड्स भी हैं। ये ड्रामा मिसबा नौशीन ने तहरीर किया है, जबकि शहजाद शेख ने हिदायतकारी की है। सैयद जिब्रान के साथ इस ड्रामे में मोमिल शेख, अमर खान, बहरोज़ सब्ज़वारी, शाहीन खान, सबीहा हाशमी, सीमी पाशा, हमजा तारिक हैं। ये एक ऐसे आदमी की कहानी है जिसके दूसरी औरतों के साथ नाजायज़ ताल्लुकात हैं, इसलिए वो अपने रिश्तों के साथ भी मुखलिस नहीं होता और वो अपनी बीवी को भी घास नहीं डालता। हमने इस बार ऐसा दिखाया कि मर्द ऐसा भी होता है जो एक परफेक्ट शोहर होगा, आइडियल दामाद होगा, ज़बरदस्त भाई होगा, लेकिन साथ में उसका ये हिसाब किताब चल रहा होगा। वो इतना भी शातिर हो सकता है कि उसने दुनिया के सामने जो अपना इमेज बना रखा है वो परफेक्शन का है, लेकिन उसकी ज़ात में जो बुराइयां और कमज़ोरियां हैं वो मौजूद हैं। Number one, Bakhtawar. Drama serial Bakhtawar वाकई हॉलीवुड स्टाइल सीरियल है। टीवी के ड्रामे बख्तावर की कहानी बख्तावर नामे एक लड़की के गिर्द घूमती है जिसे अदाकारा युमना जैदी ने अदा किया है। ड्रामा सीरियल बख्तावर की मुसन्निफ़ा नादिया अख्तर का दावा है कि ये कहानी मुख्तलिफ हकीकी किरदारों और सच्चे वाक़यात पर मबनी है, जिसमें कुछ ज़ाती ज़िंदगी और कुछ दोस्तों के तजुर्बात शामिल हैं, जबकि कुछ मवाद सोशल मीडिया क्लिप से लिए गए हैं।
उन्होंने बताया कि सन 2018 में एक चैनल बीबीसी पर ही चलने वाला एक क्लिप लेकर आया था, जिसमें फैसलाबाद से एक गैर तालीम याफ्ता लड़की अपने वालिद के इंतकाल के बाद घर में कोई मर्द ना होने की वजह से लड़का बनकर खोखा यानी दुकान चला रही थी। नादिया अख्तर ने अपनी ज़िंदगी के बारे में बात करते हुए बताया कि उनका घराना सिर्फ औरतों पर मुश्तमिल है, जो सब पढ़ी लिखी होने के साथ अच्छे शोबों में काम भी कर रही हैं। वो माजी को याद करते हुए कहती हैं कि अगर हमें इस्लामाबाद के पोश इलाकों में भी जाकर रहना पड़ता तो कुछ लोग हमें कहते थे कि ओह अच्छा आपके साथ कोई नहीं, अकेली माँ बहनें हैं, मुआहिदा किसके नाम से बनाएं, कोई मर्द नहीं। नादिया अख्तर ने बख्तावर के किरदार की मुश्किलात बयान करने के लिए ड्रामे की दूसरी किस्त में हकीकी ज़िंदगी का एक वाक़या भी पेश किया, जो मुआशरे में राइज पिदराना ज़हनियत की वाज़ेह मिसाल था। इस मंजर में बस होस्टेस की नौकरी दिलवाने में बख्तावर की मदद करने वाली एक लड़की परवीन को काम के बाद घर जाते हुए एक शख्स ने कत्ल कर दिया। ये वाक़या दरअसल फैसलाबाद में एक बस होस्टेस महविश अरशद के साथ पेश आया था, जिनको इसी कंपनी में काम करने वाले सिक्योरिटी गार्ड उमर दराज ने शादी से इनकार पर कत्ल कर दिया था। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन। मिलते हैं एक नई video के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।